Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आप सबों का आपके अपने YouTube channel shiksha with ayush में। और मैं आयुष आप सबों के लिए एक नेक्स्ट वीडियो लेके आया हूं। और इस वीडियो में हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर 36 से प्रैक्टिस सेट नंबर 40 तक के सभी प्रश्नों को देखेंगे। अगर इसके पीछे के वीडियोस को अभी तक नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन से भी आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए वीडियो को, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं, नए हैं चैनल पर तो चैनल से ज़रूर जुड़ जाइएगा। तो देखते हैं आज का जो पहला प्रैक्टिस सेट है। तो फर्स्ट प्रैक्टिस सेट है हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 36। और जो पहला प्रश्न है, बढ़ते हैं हम लोग पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय शास्त्रीय नर्तकी का उसकी नृत्य शैली के साथ सटीक रूप से मिलान नहीं किया गया है। मतलब आपको ऑड बताना है, ऑड वन आउट। मतलब पूछा गया है एक तरफ आपके कुछ नाम है जो कि नर्तकी हैं और उनसे संबंधित नृत्य दिए गए हैं, तो आपको बताना है कौन सा गलत है, सही वाला नहीं पिक करना है, गलत वाला पिक करना है। तो देखते हैं पहला जो ऑप्शन है शाश्वती सेन भरतनाट्यम, तो ये वाला जो है सो आपका गलत है। और प्रश्न से देखेंगे तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। शाश्वती सेन की बात करेंगे तो ये आपके कथक, ठीक है, कथक जो आपका डांस फॉर्म है उसके नृत्यांगना है, ठीक है, कथक डांस फॉर्म है उसकी नृत्यांगना है। और साथ ही अगर भरतनाट्यम के बारे में देखेंगे तो एक नाम है जैसे मृणालिनी साराभाई, आप लोग जानते होंगे भरतनाट्यम की नृत्यांगना है। बाकी के ऑप्शंस को भी देख लेते हैं। माधवी दुग्गल हैं जो कि ओडिसी नृत्य से संबंधित है। नंदिनी सिंह की बात करेंगे तो ये भी आपका कथक से संबंधित है। और शाश्वती सेन जो कि ऊपर में बताया वो भी कथक से ही संबंधित है। नेक्स्ट है राधा रेड्डी जो कि कुचिपुड़ी से संबंधित है। बढ़ेंगे दूसरे प्रश्न की तरफ। दूसरा है निम्नलिखित में से कौन सी संक्षिप्त भारतीय सिविल सेवाओं की श्रेणियों से के संबंध में सही नहीं है। मतलब भारत में जो सिविल सेवा की परीक्षा होती है उसके संबंध में कौन सा सही नहीं। तो देखिए आईपीएस जो होता है इंडियन पुलिस सर्विस, ये तो आपका सही है। आईएएस होता है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, ये भी आपका सिविल सेवा में आता है। आगे है आईसीएस इंडियन सिविल सर्विस इसको बोलते हैं, लेकिन इसके बारे में भी देख लेते हैं। और एक है आपका आईएफएस, तो ये आपका इंडियन फॉरेन सर्विसेज। तो ए बी और डी तीनों हैं, तो कौन सा नहीं है वो है आपका सी वाला। आईसीएस, आईसीएस होता है आपका इंडियन सिविल सर्विसेज, लेकिन ये जो है सो आपका ब्रिटिशर्स के टाइम पे जो होता था, ठीक है, ब्रिटिशर्स के टाइम पे आपका आईसीएस होता था। अभी इसको जो है सो चेंज कर दिया गया कि 1947 के बाद से, मतलब फ्रीडम के बाद से इसको हटा दिया गया आईसीएस को। आईसीएस की जगह पे एक तरह से हम लोग बोलेंगे तो आईएएस होता है या फिर आईपीएस है, सिविल सर्विसेज है। दूसरा है निम्नलिखित में से क्या एक पोर्टेबल डिवाइस नहीं है, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पोर्टेबल डिवाइस नहीं है। तो देखते हैं आईपैड आपका पोर्टेबल डिवाइस है, लैपटॉप भी पोर्टेबल है, थंब ड्राइव्स की बात करेंगे ये भी पोर्टेबल डिवाइस है, डेस्कटॉप कंप्यूटर, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही होगा। डेस्कटॉप कंप्यूटर जो है ये आपका क्या होता है, एक टाइप का पोर्टेबल डिवाइस नहीं होता। पोर्टेबल क्या होता है, जो कि हम लोग कैरी कर सकते हैं, एज सिंपल लैंग्वेज हम लोग इसको भी बोल सकते हैं। तो आईपैड है कैरी कर सकते हैं, लैपटॉप हो या थंब ड्राइव हो, लेकिन डेस्कटॉप कंप्यूटर जो होता है हम लोग इसको कैरी नहीं कर सकते हैं।
नेक्स्ट है चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अंग आहार नली का भाग नहीं है? ठीक है, तो आहार नली जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं, तो इसका भाग नहीं है। तो देख लेते हैं चौथा जो है उसके लिए यकृत और अग्नाशय जो है यह आपका आहार नली का भाग नहीं होता है। बाकी जो है सो बृहदांत हो या मलाशय हो, मुख गुहा, ग्रास नली, अमाशय, आंत, जो भी ऑप्शन है सभी आहार नली के अंग हैं, ठीक है। लेकिन यकृत और अग्नाशय जो है सो आहार नली एलिमेंट्री कैनल का पार्ट नहीं है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट है आपका पांचवा नंबर प्रश्न है, विनेश फोगाट एक सर्वश्रेष्ठ भारतीय डैश है। तो विनेश फोगाट सभी को पता होगा किस खेल से संबंधित, तो पहलवान है, ठीक है। विनेश फोगाट क्या है, पहलवान है, भारतीय पहलवान। छठा प्रश्न है कि लघु ज्वार भाटा, ठीक है, लघु ज्वार भाटा कब आता है? तो देखिए लघु ज्वार भाटा कब आता है देख लेते हैं, जब सूर्य और चंद्रमा पृथ्वी के समकोण पर होते हैं। तो पहला ऑप्शन ही आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। लघु ज्वार भाटा कब आता है? तो जब सूर्य और चंद्रमा पृथ्वी के समकोण पर होते हैं। आगे है सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या कंप्यूटर का एक इनपुट डिवाइस है? तो देखिए इनपुट डिवाइस के बारे में बताना है। इनपुट आउटपुट कई बार मैंने इस चीज़ को डिस्कस किया है, काफ़ी आसान है, ठीक है। वैसी कोई डिवाइस जिसके थ्रू हम कंप्यूटर में कुछ इन करते हैं, मतलब कंप्यूटर को कुछ देते हैं, जैसे कीबोर्ड हो गया, तो कीबोर्ड कीबोर्ड से हम जो है सो किसी भी चीज़ को टाइप करते हैं तो वो क्या होता है, कंप्यूटर में जाता है। तो ये क्या हो गया, एक टाइप का इनपुट डिवाइस होगा। और वैसा कोई डिवाइस जिसके थ्रू हम लोग कंप्यूटर से कुछ लेते हैं, जैसे प्रिंटर है, हो सकता है कि हमारा कोई मेल आया कहीं से और उसको हम लोग क्या करते हैं, प्रिंट करके हार्ड कॉपी अपने पास ले लेते हैं, तो प्रिंटर क्या हो गया, एक तरह का आउटपुट डिवाइस हो गया। तो इनपुट आउटपुट तो बेसिक कॉन्सेप्ट है, आसान है, इसको आप लोग आसानी से देख लीजिएगा। इसमें से जो आपका है, जैसे देख लेते हैं इनपुट डिवाइस, कंप्यूटर का एक इनपुट डिवाइस, इनपुट डिवाइस आपको बताना है। तो मॉनिटर आउटपुट है, स्पीकर भी आउटपुट है, स्कैनर जो हो जाएगा ये आपका इनपुट होगा, बाकी प्रिंटर भी आउटपुट है। प्रिंटर स्कैनर देखने में थोड़ा सा सेम होता है, या फिर कुछ ऐसा भी आपका एक आपका मशीन होता है जिसमें स्कैनर और प्रिंटर दोनों का भी वर्क होता है। तो उसमें अगर देखेंगे तो अगर वो प्रिंट कर रहा है तब जो है सो वो आउटपुट डिवाइस है, और स्कैन कर रहा है तब उस टाइम जो है सो वो इनपुट डिवाइस हो जाता है। ये चीज़ है। आगे है आठवां प्रश्न है, दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा किसके ने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा, ठीक है। दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो, दोनों नारा किसके द्वारा? तो सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा। काफ़ी फेमस भी था दिल्ली चलो वाला, या फिर तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। नेक्स्ट है आपका नौवां प्रश्न है कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सी जगह आप मुगल सम्राट हुमायूं के पुस्तकालय को देखने के लिए जाएंगे? ठीक है, तो वो जगह आपका कौन सा जगह, नई दिल्ली हो जाएगा। प्रश्न को थोड़ा सा घुमाया गया, बाकी कुछ है नहीं प्रश्न में। हुमायूं के बारे में देख लीजिएगा, मुगल साम्राज्य का दूसरा शासक है, और मुगल साम्राज्य में अगर देखेंगे तो बाबर के द्वारा स्थापना किया गया था कब? तो 1526 पानीपत के पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था उसके बाद मुगल साम्राज्य की नींव डाली गई थी। नेक्स्ट है आपका दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बैक्टीरिया समूह है, निम्नलिखित में से कौन सा बैक्टीरिया समूह है तो मानव आंतों में पाया जाता है जिसकी पानी में उपस्थिति रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीवों द्वारा संदूषण को इंगित करते हैं। तो वो कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका कॉलीफॉर्म। ठीक है, कौन सा हो जाएगा? कॉलीफॉर्म हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। आगे है ग्यारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 का प्रारूप तैयार किया था? देखिए अनुच्छेद तीन सौ जो सत्तर था ये तो फिलहाल अब बंद हो गया है, खत्म हो गया है, लेकिन उसका प्रारूप किसके द्वारा तैयार किया गया था वो चीज़ पूछा गया है। तो वो किया गया था गोपाल स्वामी आयंगर के द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा? गोपाल स्वामी आयंगर के द्वारा तैयार किया गया था, ऑप्शन नंबर डी। आगे है बारहवां प्रश्न है कि तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली आईपीएस अधिकारी कौन है? तो तेंजिंग नोर्गे के बारे में आप लोग जानते होंगे, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाले पहले व्यक्ति थे। ठीक है, और अभी जो है सो तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार से किस आईपीएस अधिकारी को सम्मानित किया गया है? तो वो आपके अधिकारी कौन है? तो वो हो जाएंगे आपके अपर्णा कुमार। ठीक है, कौन हो जाएंगे? Aparna Kumar, option number A. आगे है तेरहवां प्रश्न है, मानव विकास रिपोर्ट पहली बार कब प्रकाशित हुई थी? तो देखिए मानव विकास रिपोर्ट ह्यूमन डेवलपमेंट वाला, ठीक है, तो ये पहली बार कब जो है सो पब्लिश किया गया था? तो 1990 में सबसे पहले प्रकाशित किया गया था, ऑप्शन नंबर ए। चौदहवां प्रश्न है कि भारत में विद्यालय जाने वाले बच्चों के लिए मध्याह्न भोजन योजना आरंभ करने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो पहला जो राज्य हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? तो वो राज्य हो जाएगा आपका तमिलनाडु। ठीक है, किसके लिए? तो मध्याह्न भोजन योजना को लागू करने वाला पहला राज्य। आगे है पंद्रहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने ओलंपिक का नीति वाक्य प्रस्तावित किया था? तो ओलंपिक का नीति वाक्य जो है किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो पियरे डे कार्बोटियन के द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा? तो पियरे डे कार्बोटियन के द्वारा। बाकी देख लेते हैं अगर ओलंपिक के बारे में, तो कब इसकी शुरुआत किया गया था? तो आपका जो आधुनिक ओलंपिक है अठारह सौ छियानवे में शुरुआत किया गया था। कब? सॉरी अठारह सौ छियानवे में कहाँ पे? तो एथेंस में। ठीक है, एथेंस में। बाकी ओलंपिक आपका हो गया। एक बार कॉमनवेल्थ को भी देख लेते हैं। कॉमनवेल्थ आपका 1930 में आयोजन किया गया था सबसे पहली बार कहाँ पे? तो कनाडा के हैमिल्टन में। और एशियन गेम्स की बात करेंगे तो नई दिल्ली में सबसे पहले उन्नीस सौ इक्यावन में। आगे है आपका निम्नलिखित में से संविधान का कौन सा अनुच्छेद नए राज्यों के गठन से संबंधित है? ठीक है, तो नए राज्यों का जो गठन होता है किस अनुच्छेद के तहत होता है? तो वो अनुच्छेद है आपके अनुच्छेद नंबर तीन, ठीक है, भाग एक के। आगे है सत्रहवां प्रश्न कि संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए के किसी राज्य के गवर्नर बनने वाले पहले भारतीय अमेरिकी कौन है? तो देखिए आपका जो अमेरिका में क्या होता है, प्रेसिडेंट फॉर्म होता है, ठीक है, प्रेसिडेंट फॉर्म है आपका जो है सो यहाँ पे प्रधानमंत्री वाला कोई जो टर्म नहीं होता है।
और तो उसी में जो है सो राज्यों में क्या होते हैं, गवर्नर होते हैं हेड। जैसे हमारे यहाँ आपके मुख्यमंत्री हेड होते हैं, गवर्नर उनके ऊपर होते हैं, लेकिन अगर देखेंगे तो मुख्य रूप से इलेक्टेड वाले जो होते हैं वो आपके चीफ मिनिस्टर होते हैं। तो उसी टाइप से आपके यूएसए के जो स्टेट्स होते हैं उसके हेड गवर्नर होते हैं। तो ये पूछा जा रहा है कि पहले भारतीय कौन थे, ठीक है, पहले भारतीय जो किसी भी अमेरिकी राज्य के गवर्नर बने थे, तो वो आपके हो जाएंगे बॉबी जिंदल, ठीक है, क्या हो जाएंगे बॉबी जिंदल। इनका पूरा नाम पीयूष बॉबी जिंदल है और ये जो है सो आपके अमेरिका के एक स्टेट है लुसियाना, ठीक है, तो लुसियाना के गवर्नर बने थे अप्रॉक्सीमेटली 2008 से 2016 तक, ठीक है। इसको थोड़ा सा देख लीजिए, हाँ, लेकिन 2008 से 2016 तक का ही ये बात है, ठीक है। पहले अमेरिकी, पहले भारतीय अमेरिकी थे जो कि किसी भी राज्य के गवर्नर बने थे। क्या नाम था? पीयूष बॉबी जिंदल। किस स्टेट के? तो वो था स्टेट लुसियाना। आगे अठारहवां नंबर प्रश्न है कि खुआंग किस राज्य की पारंपरिक संगीत वाद्य यंत्र है? तो खुआंग जो है ये आपका मिजोरम का, ठीक है, मिजोरम का जो है सो पारंपरिक वाद्य यंत्र है। उन्नीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सॉफ्ट कॉपी डिवाइस नहीं है? देखिए सॉफ्ट कॉपी डिवाइस कौन सा नहीं वो बताना है, तो वो आपका हो जाएगा दिए गए ऑप्शन में से प्लॉटर, ठीक है, प्लॉटर जो है सॉफ्ट कॉपी डिवाइस नहीं होता है। आगे है बीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल सिंधु नदी के तट पर स्थित नहीं है? ठीक है, तो सिंधु नदी के तट पर स्थित नहीं है, कौन सा सभ्यता स्थल हो जाएगा? तो कोटदीजी की बात करेंगे तो सिंधु नदी के तट पर है, मोहनजोदारो है, चंदू चन्हुदरो, ये तीनों आपका सिंधु नदी के तट पर ही है। लेकिन अगर रोपर के बारे में देखें ना तो रोपर जो है ये आपका सिंधु नदी के तट पे नहीं है। रोपर किस नदी के तट पे है? तो ये आपका सतलज नदी के तट पे, ठीक है, सतलज नदी के तट पे। और कहाँ पे है? तो पंजाब में है। आगे है आपका दूसरा प्रैक्टिस सेट है आज का, जो होगा हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर थर्टी सेवन। पहला प्रश्न है कि मात्रक कितने प्रकार के होते हैं? तो देखिए मात्रक की अगर बात करें तो कितने प्रकार के मात्रक होते हैं? आ, कुल दो प्रकार के मात्रक होते हैं। दूसरा है कि बेन हर, ठीक है, Ben Hur a tale of the Christ के लेखक कौन है? तो Ben Hur a tale of the Christ, इस ये जो बुक है इसके लेखक हो जाएंगे आपके ल्यू वालेस, ठीक है, कौन हो जाएंगे? ल्यू वालेस हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है आपका तीसरा प्रश्न है कि कृष्णा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो देखिए कृष्णा नदी जो है यह आपकी कहाँ से? तो महाबलेश्वर की पहाड़ियों से निकलती है। कृष्णा नदी का उद्गम स्थल कौन सा हो जाएगा? तो महाबलेश्वर, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। बाकी अगर अमरकंटक के बारे में देखें तो अमरकंटक से मुख्य रूप से तीन नदियाँ निकलती है। कौन कौन सी? तो एक आपका नर्मदा नदी, दूसरी महानदी और तीसरी है सोन नदी, ठीक है। तो तीन नदियाँ, सोन नदी, नर्मदा नदी और महानदी। बाकी एक ऑप्शन आपको यहाँ मुल्ताई भी दिख रहा है, तो मुल्ताई से जो है सो आपकी ताप्ती नदी निकलती है। कौन सी नदी? तो ताप्ती नदी मुल्ताई से निकलती है। आगे है चौथा प्रश्न है कि किस राज्य की सीमा म्यांमार से नहीं लगती है? तो देख लेते हैं म्यांमार से सबसे जो पहला ऑप्शन है सिक्किम वाला, तो सिक्किम की सीमा म्यांमार से नहीं लगती है। सिक्किम की सीमा अगर देखेंगे तो ये आपका इस तरह से यहाँ पे है और यहाँ बगल में भूटान से, ठीक है, भूटान से, और इधर में देखेंगे तो नेपाल से।
और म्यांमार से किसकी सीमा लगती है? तो मणिपुर है, मिजोरम है, अरुणाचल प्रदेश है और एक और आपका स्टेट है जो कि अभी मैं बता रहा हूँ। देखिए मणिपुर से सीमा लगने वाले जो ये आपका नॉर्थ ईस्ट का जो ये वाला इलाका है, ठीक है, ये कुछ इस टाइप से आपका नॉर्थ ईस्ट है। थोड़ा सा सही से मैप मेरे से बन नहीं रहा है, लेकिन यहाँ पे आपके चार स्टेट है। तो यहाँ पे ऊपर में अरुणाचल प्रदेश है, फिर है आपका नागालैंड है, अरुणाचल प्रदेश है, फिर आपका नागालैंड है, उसके बाद आपका मणिपुर है और नीचे में आपका मिजोरम है। तो ये चार राज्य हैं, ठीक है। कौन कौन से? तो सबसे ऊपर सीरीज से देखते हैं तो सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश से लगती है, दूसरा नागालैंड से लगती है, तीसरा आपका मणिपुर से और चौथा मिजोरम से। तो इस तरह से चार स्टेट से जो है सो मणिपुर की सीमा लगती है। सॉरी किसकी? तो म्यांमार की सीमा चार राज्यों, चार भारतीय राज्य से लगती है। आगे है पांचवा प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाते हैं? तो 22 मई को, ठीक है। कब मनाते हैं? 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। नेक्स्ट है छठा प्रश्न है कि किसने वर्धा योजना की या बुनियादी शिक्षा को प्रस्तावित किया? तो वर्धा योजना या फिर जिसे बुनियादी शिक्षा भी बोला जाता है, किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया? तो महात्मा गांधी जी के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। सातवां प्रश्न है कि ट्रांजिस्टर का संबंध कंप्यूटर के किस पीढ़ी से है? तो ट्रांजिस्टर जो है किस आपका पीढ़ी में, किस जनरेशन में आपका यूज़ होता था? तो ये जो है सो आपका सेकेंड जनरेशन में, ठीक है। ट्रांजिस्टर किसमें यूज होता था? तो ये आपका सेकेंड जनरेशन में यूज किया जाता था। और फर्स्ट जनरेशन में अगर देखेंगे तो वैक्यूम ट्यूब, वैक्यूम ट्यूब उसमें इस्तेमाल होता था। अभी तो आपका जो है सो इंटेलिजेंस पे वर्क कर रहा है। आगे है आपका भारत में के संविधान में कौन सा अनुच्छेद अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने पर राज्य के नीति निदेशात्मक सिद्धांत व्यक्त करता है? ठीक है, तो कौन सा अनुच्छेद है, एक मिनट, हाँ, संविधान में कौन सा अनुच्छेद है जो कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा पर राज्य के नीति निर्देशक निदेशात्मक सिद्धांत व्यक्त करता है? तो वो अनुच्छेद आपका कौन सा जाएगा? अनुच्छेद इक्यावन, ठीक है, अनुच्छेद इक्यावन। आगे नौवां प्रश्न कि स्वर्ण क्रांति किस क्षेत्र से संबंधित है? तो गोल्डन रिवॉल्यूशन, तो स्वर्ण क्रांति जो है यह आपका संबंधित है किस क्षेत्र से? तो फल से, ठीक है, किससे? फल के क्षेत्र से, फलों के उत्पादन से संबंधित है आपका स्वर्ण क्रांति। अंडे से आपका रजत क्रांति याद आपको रखना है, ठीक है। अंडा उत्पादन से कौन सी क्रांति? तो रजत क्रांति किससे संबंधित है? अंडा उत्पादन से। नेक्स्ट है आपके दसवां प्रश्न है कि पासी कोंगांगी, ठीक है, पासी कोंगकी किस राज्य का लोक नृत्य है? तो पासी कोंगकी जो है यह आपका अरुणाचल प्रदेश का लोक नृत्य है, ऑप्शन नंबर सी। ग्यारहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा अवलोकन यह निर्धारित करने में सहायता नहीं करता है कि कोई रासायनिक प्रतिक्रिया हुई है या नहीं? तो वो कौन सा हो जाएगा? ऊंचाई में परिवर्तन, ऑप्शन नंबर डी। आगे है बारहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन किस नृत्य शैली को लद्दाख के शाही नृत्य के रूप में भी जाना जाता है? तो लद्दाख के शाही नृत्य के रूप में किसे जाना जाता है? तो वो आपका जाना जाता है सोंडालो नृत्य को, ठीक है। सोंडोल सोंडोल नृत्य को हम लोग जानते हैं लद्दाख के शाही नृत्य के रूप में, option number C right answer होगा। आगे है तेरहवां प्रश्न है कि a shot a shot at history my obsessive journey to Olympic gold किस भारतीय निशानेबाज की आत्मकथा है, ठीक है। तो ये किस भारतीय निशानेबाज की आत्मकथा है? तो यह जो है सो आपका अभिनव बिंद्रा, ठीक है, अभिनव बिंद्रा की आत्मकथा है। नेक्स्ट है आपका चौदहवां प्रश्न है कि अकबर के शासनकाल में किस पुस्तक का अनुवाद द रजमनामा के रूप में किया गया था, ठीक है। तो द रजमनामा काफ़ी उस समय में जो है सो आपका प्रचलित भी हुआ था। तो महाभारत का जो महाभारत जो ग्रंथ है हिंदुओं का, उसका अनुवाद अकबर ने भी करवाया था। किस लिए? तो इसका मुख्य उद्देश्य यह था कि वह अपने मतलब युद्ध कौशल को जो है सो सीख सके और किस तरीके से उस वक्त में युद्ध होते थे। और मुख्य रूप से यही है कि अपने सैनिकों को, और सबसे बड़ी चीज़ है कि अनुशासन के साथ युद्ध में किस तरह से लड़ा जाता है। बाकी जो भी युद्ध कौशल को लेके ही इसका जो है सो अनुवाद करवाया गया था द रजमनामा का। और किसका जो है सो ये महाभारत का अनुवाद था। आगे है पंद्रहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत भारत में लद्दाख के सियाचिन क्षेत्र के पास स्थित है, ठीक है। तो लद्दाख के सियाचिन क्षेत्र के पास स्थित है तो वो कौन सा हो जाएगा आपका केटू पर्वत, ठीक है। केटू जिसको गॉडविन ऑस्टिन भी बोला जाता है, कहाँ पे है? तो लद्दाख के सियाचिन क्षेत्र के पास स्थित है। आगे है सोलहवां प्रश्न है कि कंप्यूटर के संदर्भ में डब्ल्यू ओ आर एम किसका संक्षिप्त रूप है? तो डब्ल्यू ओ आर एम, तो देखिए W R O R M का फुल फॉर्म होता है राइट वंस रीड मैनी, ठीक है, राइट वंस और read many, option number A यहाँ पे सही है। सत्रहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा उत्तर से सॉरी कौन सा दर्रा उत्तर में नीलगिरी और दक्षिण में अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच में है, ठीक है। तो उत्तर में नीलगिरी और दक्षिण में अन्नामलाई पहाड़ी, तो वो दर्रा आपका कौन सा है? काफ़ी आसान है, तो पालघाट दर्रा, ठीक है, कौन सा? पालघाट दर्रा, ऑप्शन नंबर सी। अगर देखेंगे तो आपके साउथ इंडिया में एक है पालघाट दर्रा, ठीक है, उसके बाद भोरघाट दर्रा जो कि आपका महाराष्ट्र साइड में है, तो ये मुख्य रूप से बाकी जो काराकोरम है, रोहतांग है, ये सभी आपके जो है सो नॉर्थ में है। नेक्स्ट है अठारहवां नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन की शुरुआत महात्मा गांधी द्वारा 1930 में की गई थी? तो देखिए 1930 में कौन सा आंदोलन चलाया गया था, सभी को पता होगा, काफ़ी आसान है। ये जो आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन था, कब चलाया गया था? तो ये आपका 1930 में, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। बाकी भारत छोड़ो आंदोलन क्वाइट इंडिया 1942 काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। आगे उन्नीसवां प्रश्न है कि मनी बिल की परिभाषा भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में दी गई है, ठीक है। तो मनी बिल किस अन, किस अनुच्छेद में है? तो मनी बिल के बारे में अगर देखेंगे तो संविधान का जो अनुच्छेद 110 होता है, ये जो है सो आपका किससे संबंधित होता है? मनी बिल से संबंधित है, ऑप्शन नंबर डी। बीसवां प्रश्न है कि विद्रोही कवि के रूप में किसे जाना जाता है? काफ़ी फेमस है, पूछा भी जाता है। तो विद्रोही कवि किसे बोलते हैं? तो काजी नजरुल इस्लाम को, ठीक है, काजी नजरुल नजरुल इस्लाम को विद्रोही कवि के रूप में जानते हैं, ऑप्शन नंबर ए। उपनाम मतलब एक संज्ञा दिया गया है। आगे है आपका अड़तीसवां नंबर प्रैक्टिस सेट है, देखते हैं पहला प्रश्न।
पहला प्रश्न है कि सोरा, ठीक है, सोरा जिसको साल्ट पीटर बोला जाता है, तो सोरा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका रासायनिक सूत्र क्या हो जाएगा? के एन ओ थ्री, ठीक है, के एन ओ थ्री। नेक्स्ट है दूसरा प्रश्न है कि इनमें से किस नदी के किनारे प्रसिद्ध सांस्कृतिक स्थल रानी की वाव स्थित है? ठीक है, तो रानी की वाव कहाँ पे है? तो गुजरात में है। और किस नदी के तट पे है? तो वो नदी आपकी हो जाएगी सरस्वती नदी। थोड़ा सा अगर इस चीज़ का भी आइडिया होगा तो काफ़ी आसानी से कर लेंगे। हुगली नदी हो, यमुना हो या महानदी, ये तीनों जो है सो अगर देखेंगे तो गुजरात में तीनों में से किसी भी नदियों का संबंध गुजरात से नहीं है। बाकी एक सरस्वती है जो कि आपका गुजरात से। रानी की वाव कहाँ पे है पता होना चाहिए, तो गुजरात के पाटन में। आगे है तीसरा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी नदी पांचवी सबसे बड़ी नदी होने के साथ पश्चिम में बहने वाली सबसे बड़ी नदी है? ठीक है, तो पांचवी बड़ी नदी है और पश्चिम में बहने वाली है, तो देख लेते हैं पश्चिम में बहने वाली स्वर्ण रेखा तो नहीं होगा। ठीक है, उसके बाद अगर देखते हैं दूसरा ऑप्शन प्रवर, तो ये भी नहीं होगा। गोदावरी आपका जो है सो देखेंगे तो दक्षिण की नदी है, तो कौन सी नदी हो जाएगी? वो नदी हो जाएगी आपकी नर्मदा नदी, ऑप्शन नंबर सी। आगे चौथा प्रश्न है कि वैज्ञानिकों के योगदान के संदर्भ में जिसके लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? ठीक है, तो कौन सा युग्म सही है आपको वो बताना है। पहला है आपका क्वांटम यांत्रिकी, तो क्वांटम यांत्रिकी के लिए गैलीलियो गैलीली को दिया गया था, यही आपका सही है, ऑप्शन नंबर ए वाला। आगे है पांचवा प्रश्न है कि उत्तर भारत में वह कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य त्रिराज्य संरक्षित क्षेत्र है जो गंभीर रूप से विलुप्त प्राय घड़ियाल, रेड क्राउन्ड रूफ्ड टर्टल और विलुप्त प्राय गंगा नदी की डॉल्फिन के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, तो कौन कौन सी तीन है? तो विलुप्त प्राय घड़ियाल, उसके बाद है रेड क्राउन्ड रॉफ्ड टर्टल और एक है आपकी गंगा डॉल्फिन। तो कौन सा अभ्यारण्य है जो ये तीनों के लिए जो है सो आपका जाना जाता है? तो वो अभ्यारण्य है आपका राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य। ठीक है, कौन सा? राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य, ऑप्शन नंबर ए। पहले तो चंबल में आपके बहुत सारे घड़ियाल हुआ करते थे, अभी भी जो है सो हैं, लेकिन थोड़ा सा क्या है विलुप्त के कगार पे हैं, जो चीज़ आपको ऊपर में दर्शाया गया है। आगे छठा प्रश्न है कि डैश पर्व असम के अहोम लोगों द्वारा प्रतिवर्ष 31 जनवरी को स्वर्गवासी लोगों की स्मृति में मनाया जाता है। तो सबसे पहले तो एक और क्वेश्चन यहाँ से प्रिपेयर हो जाएगा क्या कि अहोम जनजाति जो है सो किस राज्य से है? तो वो आपकी असम राज्य से है और उनके द्वारा एक 31 जनवरी को प्रतिवर्ष एक त्यौहार मनाते हैं, किस लिए? तो स्वर्गवासी लोगों की स्मृति में। तो कौन सा त्यौहार है? तो वह त्यौहार आपका हो जाएगा मे डाम मेफी। ठीक है, मे डाम मेफी, ऑप्शन नंबर डी। सातवां प्रश्न है कि यादगीर, बीदर और गदल जिले डैश राज्य में स्थित है। तो यादगीर हो, बीदर हो या गदल जिले, तीनों किस राज्य में स्थित है? तो ये तीनों आपके स्थित है कर्नाटक में।
नेक्स्ट है आठवां प्रश्न है कि डैश एक पारंपरिक भारतीय खेल है जिसमें एथलीट विभिन्न प्रकार के जिम्नास्टिक गतिविधियां कराते हैं और एक ऊर्ध्वाधर लकड़ी के खंभे पर विभिन्न मुद्राएं दर्शाते हैं। तो वो कौन सी हो जाएगी? तो वो है आपकी मलखंब, ठीक है, मलखंब, ठीक है, कौन सा खेल है? तो mallakhamb, option number C. Next है आपका नौवां प्रश्न है कि सीनो सीनो ऑर्टियल ऑर्टियल नोड, ठीक है, सीनो ऑर्टियल नोड डैश में स्थित होता है। तो सीनो ऑर्टियल नोड जो है यह आपका किस में स्थित होता है? तो यह आपका स्थित होता है हृदय में, ठीक है, किसमें? हृदय में स्थित होता है। दसवां प्रश्न है कि अवसाद एक डैश विकार है। तो अवसाद किस प्रकार का विकार है? तो ये आपका मनोदशा संबंधी, ठीक है, किससे संबंधी है? तो मनोदशा संबंधी, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है ग्यारहवां प्रश्न है कि बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व डैश राज्य में स्थित है। तो बांधवगढ़ काफ़ी ज़्यादा पूछा भी जाता है, तो बांधवगढ़ जो है यह आपका कहाँ पे? तो मध्य प्रदेश में स्थित एक टाइगर रिजर्व है। बारहवां प्रश्न है कि भारत सरकार ने 1948 में ऑपरेशन पोलो कोड नेम के तहत डैश को अपने अधिकार में लिया था। तो 1948 में ऑपरेशन पोलो कोड नेम के तहत किसको अधिकार में लिया गया था? तो वो जो है सो आपका हैदराबाद, ठीक है। हैदराबाद क्या था कि जब आपका धीरे धीरे सभी राज्य क्या थे भारत में आपका विलय कर रहे थे, पहले मतलब कि जो राजघराने होते थे ना, तो पहले 1948 से पहले तो वो सभी अलग अलग थे, लेकिन हैदराबाद जो था वो भारत में मिलने के लिए तैयार नहीं था। तो उस समय गृह मंत्री हुआ करते थे आपके वल्लभ भाई पटेल जी, और काफ़ी मतलब उनका जो था, आप सभी को पता भी होगा कि यूनिटी मैन बोला जाता है, इसीलिए क्योंकि जो सभी राज्यों को बांध के एक भारत का निर्माण करने का काम किया था, उसमें बहुत बड़ा योगदान था उनका। तो उन्हीं के द्वारा जो है सो मतलब बहुत प्रयास किया गया हैदराबाद को मिलाने का, लेकिन क्या हुआ, हैदराबाद इस चीज़ के लिए एग्री नहीं हुआ था। तो उसी के बाद जो है सो वहाँ पे आपका ऑपरेशन पोलो कोड नेम से चलाया गया था आपका मिशन, जिसमें क्या था, अधिकार के लिए था। किस राज्य के अधिकार के लिए? तो हैदराबाद। आगे आपका तेरहवां प्रश्न है कि डैश में हरकत एक पेशीय पाद की सहायता से होती है। तो डैश में हरकत एक पेशीय पाद की सहायता से होती है, तो किसमें हरकत? तो घोंघे में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आगे है आपका निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत के सर्वाधिक समुद्र सॉरी समुद्र नहीं समृद्ध है, ठीक है, निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत के सर्वाधिक समृद्ध मोनाजाइट भंडारों का एक मौजूद है, ठीक है। तो मोनाजाइट भंडार सबसे अधिक किस राज्य में पाए जाते हैं? तो वो आपका हो जाएगा केरल में, ऑप्शन नंबर बी। आगे है पंद्रहवां प्रश्न है कि फील्ड मार्शल भारतीय सेना में सर्वोच्च रैंक है, इन्हें कितना स्टार प्रदान किया जाता है? तो फील्ड मार्शल जो भारतीय सेना में सर्वोच्च रैंक होता है, कितना स्टार इनको मिलता है? तो इनको कुल पाँच स्टार से सम्मानित किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी। आगे है सोलहवां प्रश्न है कि ऑटोमेटिकली, ठीक है, ऑटोमेटिकली प्रोग्रामेबल टूल का विकास किसने किया था? तो एटीपी जिसको क्या बोलते हैं, ऑटोमेटिक ऑटोमेटिकली प्रोग्रामेबल टूल किसके द्वारा विकास किया गया था? तो डगलस डी रॉस के द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा? तो डगलस डी रॉस के द्वारा।
नेक्स्ट है आपका सत्रहवां प्रश्न है कि एक पेटाबाइट इक्वल टू दस सौ चौबीस डैश। तो देख लेते हैं, काफ़ी आसान है। तो देखिए सबसे पहले नीचे से चलते हैं। अगर दस सौ चौबीस के बी को देखेंगे, ठीक है, दस सौ चौबीस के बी को अगर देखेंगे तो ये आपका एक एम बी बनता है, ठीक है। और इसी तरीके से दस सौ चौबीस एम बी जब आपका मर्ज हो जाएंगे तो वो क्या होता है, दस सौ चौबीस एम बी जब आपके मिल जाते हैं तो वो आपके बन जाते हैं एक जी बी, ठीक है। क्या बनते हैं, एक जी बी। और इसी टाइप से जब आपके दस सौ चौबीस जी बी मिल जाते हैं तो वो निर्माण करते हैं किस चीज़ का, वन टी बी का, ठीक है, किसका, वन टेराबाइट का, ठीक है, वन टी बी का। और इसी तरीके से जब दस सौ चौबीस टी बी बनते हैं, जो कि अभी प्रश्न में पूछा गया है, तो वो आपके एक पेटाबाइट का निर्माण करते हैं, ठीक है। किसका निर्माण करते हैं, ये आपके एक पेटाबाइट का निर्माण करते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, टी बी, टेराबाइट्स। आगे अठारहवां नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थलीय स्थलीय प्राकृतिक आपदा का उदाहरण है, ठीक है। तो स्थलीय प्राकृतिक आपदा का उदाहरण कौन सा है वो बताना है। तो कौन सा हो जाएगा, भूस्खलन क्या हो जाएगा, स्थलीय प्राकृतिक आपदा का उदाहरण है। बाकी आंधी तूफान हो, बवंडर हो या हिम झंझावत, तीनों जो है सो आपके प्राकृतिक आपदा हैं, लेकिन स्थलीय तरीके से नहीं है। नेक्स्ट है उन्नीसवां प्रश्न है कि प्राचीन भारत के राजाओं की प्रशंसा में रचित शिलालेखों को डैश के रूप में जाना जाता है। तो उसे किस नाम से हम लोग जानते हैं, तो प्रशस्ति, ठीक है। किसको क्या बोला जाता है, तो उसे प्रशस्ति बोला जाता है, ऑप्शन नंबर डी। बीसवां प्रश्न है कि महात्मा गांधी और मोहम्मद अली जिन्ना दोनों के गुरु कौन थे? तो काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रश्न है। तो गांधी जी हो या फिर मोहम्मद अली जिन्ना, दोनों के गुरु आपके कौन थे, तो गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। कौन थे, Gopal Krishna Gokhale, option number C. Next है आपका उनचालीसवां प्रैक्टिस सेट है और पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है कि भारत में प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग का नेतृत्व डैश ने किया था। तो भारत में जो प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग का नेतृत्व था किसके द्वारा किया गया था, तो वह किया गया था काका कालेलकर के द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा, काका कालेलकर के द्वारा किया गया था, ऑप्शन नंबर सी। दूसरा प्रश्न है कि डैश के महाराजा भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में सेवा करने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर थे, ठीक है। तो कहाँ के महाराजा हो जाएंगे, तो वो थे आपके विजयनगरम, ठीक है। कहाँ के, विजयनगरम के महाराजा क्या थे, तो बीसीसीआई के अध्यक्ष के रूप में सेवा देने वाले भारतीय क्रिकेटर थे। नेक्स्ट है आपका तीसरा प्रश्न है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन में सार्वजनिक स्वास्थ्य अनुभाग से पहले मुख्य वैज्ञानिक का नाम बताइए। तो वो कौन हो जाएंगे, तो वो मुख्य वैज्ञानिक हैं आपके डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन, ठीक है। कौन हो जाएंगे, doctor Soumya Swaminathan, option number C. Next है चौथा प्रश्न है कि पहला electronic numerical integrator at computer, पहला programmable general purpose electronic digital computer निम्नलिखित में से किस देश में विकसित किया गया था? तो यह किस देश में विकसित किया गया था? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में, ऑप्शन नंबर डी। आगे है पांचवा प्रश्न कि रामकृष्ण मिशन के संस्थापक कौन थे? तो रामकृष्ण मिशन जो है उसके संस्थापक कौन हो जाएंगे? तो उसके संस्थापक हो जाएंगे आपके स्वामी विवेकानंद। ठीक है, किसके नाम पे खोला गया था? तो रामकृष्ण परमहंस के नाम पे। कौन थे? तो विवेकानंद जी के गुरु थे। छठा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक अदिश राशि नहीं है? ठीक है, कौन सी एक अदिश राशि नहीं है? तो तापमान आपकी अदिश राशि है, आयतन, समय भी, बलाघूर्ण। ठीक है, बलाघूर्ण के बारे में अगर देखेंगे तो ये आपकी क्या है? अदिश राशि नहीं है। किस प्रकार की राशि है? तो सदिश राशि हो जाएगी। सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान से फिनिक्स मेडिकल सिस्टम के सहयोग से देश की पहली स्वदेशी तौर पर अभिकल्पित व्हीलचेयर लॉन्च किया गया है? तो किसके द्वारा जो है सो यह निर्माण किया गया है? तो यह आपका निर्माण किया गया है आईआईटी मद्रास के द्वारा। ठीक है, Indian Institute of Technology Madras. आगे आठवां प्रश्न है कि कंप्यूटिंग के क्षेत्र में एच एल एल का क्या अर्थ होता है? तो एच एल एल क्या फुल फॉर्म होता है? इसका फुल फॉर्म होता है हाई लेवल लैंग्वेज। ठीक है, क्या होता है? हाई लेवल लैंग्वेज इसको बोलते हैं, ऑप्शन नंबर बी। आगे है नौवां प्रश्न है कि राष्ट्रीय राजमार्ग अठारह निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं गुजरता है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग अठारह जो है सो किस राज्य से होकर नहीं गुजरता है? तो वो राज्य आपका कौन सा हो जाएगा? वो राज्य है आपका बिहार। बाकी पश्चिम बंगाल, झारखंड और उड़ीसा तीनों से आपका जाता है। आगे है निम्नलिखित में से कौन सा एक तारामंडल नहीं है? ठीक है, तो कौन सा एक तारामंडल नहीं है वो चीज़ आपको बताना है। तो रोमन गृह देवी जो है सो किसी प्रकार का तारामंडल ये नहीं है। ठीक है, बाकी कन्या हो या सप्तर क्या है सप्तऋषि मंडल हो या फिर जल व्याय, ठीक है, ये तीनों आपके तारामंडल हैं। ग्यारहवां प्रश्न है कि लूर नृत्य एक पारंपरिक लोक नृत्य है जिसे डैश राज्य में केवल महिलाओं द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। तो लूर नृत्य जो है सो मुख्य रूप से किस राज्य का लोक नृत्य है? तो यह आपका हो जाएगा हरियाणा का। ठीक है, किसका? हरियाणा का, ऑप्शन नंबर बी। आगे है निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिकीय नहीं है? ठीक है, तो एक कोशिकीय नहीं है तो अमीबा तो आपका एक कोशिकीय है, प्लाज्मोडियम भी एक कोशिकीय हो जाएगा, पैरामीशियम भी आपका एक कोशिकीय हो जाएगा, लेकिन स्पाइरोगोरा जो है, ठीक है, स्पाइरोगाइरा जो होता है यह आपका एक कोशिकीय नहीं होता है, ऑप्शन नंबर बी। आगे है तेरहवां प्रश्न है कि बाबर ने वर्ष उन्नीस सॉरी बाबर ने वर्ष पंद्रह सौ अट्ठाईस में चंदेरी में निम्नलिखित में से किसे पराजित किया था? तो चंदेरी का युद्ध पंद्रह सौ अट्ठाईस में किसके किसके मध्य लड़ा गया था? तो बाबर और मेदिनी राय के मध्य में। ठीक है, किसके मध्य में? तो बाबर और मेदिनी राय के मध्य में, ऑप्शन नंबर बी। चौदहवां प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक में से एक था? तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन हो जाएंगे? तो वो थे आपके राम मनोहर लोहिया। ठीक है, काफ़ी चर्चित नाम है, ऑप्शन नंबर ए।
पंद्रहवां प्रश्न है कि एक उभयनिष्ठ केंद्र से समान यात्रा समय पर स्थित स्थानों को जोड़ने वाली रेखाओं को किस नाम से जाना जाता है? एक उभयनिष्ठ केंद्र में समान यात्रा समय पर स्थित स्थानों को जोड़ने वाली रेखाओं को किस नाम से जानते हैं? तो उसको हम लोग जानते हैं समकालिक रेखा के नाम से। ठीक है, किस रेखा से जानते हैं? तो समकालिक रेखा के नाम से। बाकी जो आपका समलवण रेखा है तो यह आपका किस लिए जाना जाता है? तो समान लवणीय क्षेत्र वाले स्थान को जोड़ने के लिए सब लव, समलवण रेखा का इस्तेमाल किया जाता है। आगे है आपका सोलहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस विषाणु से इन्फ्लुएंजा रोग होता है? ठीक है, तो इन्फ्लुएंजा किस वायरस के थ्रू होता है? तो वो वायरस है आपका मिक्सो वायरस। ठीक है, कौन सा हो जाएगा? मिक्सो वायरस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। सत्रहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा क्रिकेटर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अर्धशतक बनाने वाला सबसे कम उम्र का भारतीय क्रिकेटर बन गया या बन गई है? तो वो कौन हो जाएंगी? वो हो जाएंगी आपकी शेफाली वर्मा। ठीक है, कौन हो जाएंगी? Shefali Verma, option number A. आगे अठारहवां नंबर प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारतीय नागरिकों को छह मौलिक स्वतंत्रताओं को अधिकार की गारंटी प्रदान की जाती है? तो वो आपका कौन सा हो जाएगा? वो है आपका अनुच्छेद उन्नीस। ठीक है, कौन सा? अनुच्छेद उन्नीस, ऑप्शन नंबर डी। उन्नीसवां नंबर प्रश्न है कि हर्ट्ज में ध्वनि किस विशेषता को मापा जाता है? ठीक है, हर्ट्ज में ध्वनि की किस विशेषता को मापा जाता है? तो हर्ट्ज में किसको मापते हैं? तो हर्ट्ज में हम लोग मापते हैं ध्वनि की आवृत्ति को। ठीक है, किसको? ध्वनि की आवृत्ति को, फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी को। बीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे किसे बाल्टीमोर बुलेट का उपनाम दिया गया है? तो बाल्टीमोर बुलेट का उपनाम किसे दिया गया है? तो वह बोलते हैं माइकल फेलेप्स। ठीक है, माइकल फेलेप्स कौन है? तो अमेरिका के हैं और क्या हैं? तो ये आपके स्विमर हैं। ठीक है, स्विमिंग के क्षेत्र से आते हैं। नेक्स्ट है आपका लास्ट प्रैक्टिस सेट है इस वीडियो का, प्रैक्टिस सेट नंबर फोर्टी। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह में इलाहाबाद के एक नेता थे? ठीक है, तो इलाहाबाद के एक नेता थे। अब प्रयागराज नाम हो गया है तो वो हो जाएंगे आपके <coughs> मौलवी लियाकत अली। ठीक है, कौन हो जाएंगे? मौलवी लियाकत अली। दूसरा प्रश्न है कि पहली बार कोड प्रणाली किसके द्वारा विकसित की गई थी? तो कोड प्रणाली है सबसे पहली बार किसके द्वारा विकसित किया था? नॉर्मल, नॉर्मन जोसेफ वुडलैंड के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। तीसरा प्रश्न है कि ट्रैक बॉल निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण होता है? तो ट्रैक बॉल है किस टाइप का आपका डिवाइस होता है? तो ये जो है सो आपका इनपुट डिवाइस होता है। ठीक है, ट्रैक बॉल क्या होता है? एक इनपुट डिवाइस होता है। चौथा प्रश्न है कि हॉर्नबिल महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो नागालैंड में काफ़ी चर्चित है हॉर्नबिल महोत्सव। ठीक है, किस राज्य में मनाते हैं? तो नागालैंड में मनाते हैं। हॉर्नबिल क्या होता है? तो यह एक प्रकार का पक्षी होता है।
आगे है आपका पांचवा प्रश्न है, नीति आयोग किस वर्ष अस्तित्व में आया था? तो नीति आयोग आपका कब? तो 2015 में, ठीक है, 1 जनवरी 2015 को क्या किया गया, इसका, इसका गठन किया गया था। फुल फॉर्म क्या होता है? तो national institute of transforming India. और इसको प्लानिंग कमीशन जो कि योजना आयोग होता है उसके जगह पे इसको बनाया गया है 2015 में। नेक्स्ट है छठा प्रश्न है, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य से होकर नहीं गुजरती है? तो देख लेते हैं दिए गए ऑप्शन में आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश से आपका कर्क रेखा नहीं गुजरती। कर्क रेखा जो है सो आंध्र प्रदेश आपका कर्क रेखा के नीचे में पड़ता है, ठीक है। कर्क रेखा के अगर देखेंगे तो साउथ में आपका आंध्र प्रदेश पड़ता है। कर्क रेखा आपका गुजरात है, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, झारखंड से, और फिर अगर उधर नॉर्थ ईस्ट में आपका देखेंगे तो नॉर्थ ईस्ट में आपका जो नीचे का जो दो स्टेट है जो कि त्रिपुरा है, मिजोरम है, इस तरह से कुल आठ राज्यों से कर्क रेखा निकलती है। सातवां प्रश्न है कि आर्द्रता के स्तर को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो आर्द्रता के स्तर को मापने के लिए किसका? हाइग्रोमीटर का सभी को पता होगा, ठीक है, किसका? तो हाइग्रोमीटर का। और हाइड्रोमीटर किसके लिए? तो जल के घनत्व को मापने के लिए। नेक्स्ट है आठवां प्रश्न है, कुल कितने वेदांग हैं? ठीक है, तो वेदांग पूछे गए हैं तो कुल कितने वेदांग हो जाएंगे? तो कुल छह वेदांग हैं। नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी झील एशिया की दूसरी सबसे बड़ी कृत्रिम झील है? ठीक है, तो एशिया की दूसरी सबसे बड़ी कृत्रिम झील, तो वो झील आपका कौन है? वह झील हो जाएगा आपका राजस्थान का ढेबर झील, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान का ढेबर झील कृत्रिम तरीके से बनाया गया। दसवां प्रश्न है, पुस्तक the judgement inside story of emergency in India के लेखक कौन है? बुक का क्या नाम है फिर से देखते हैं, तो पुस्तक the judgement judgement inside story of emergency in India, तो इस पुस्तक के लेखक हो जाएंगे कुलदीप नैयर, ठीक है, कौन हो जाएंगे? Kuldip Nayar, option number D. आगे है ग्यारहवां प्रश्न है कि भारत में दो सदनों वाली पहली निर्वाचित संसद किस वर्ष अस्तित्व में आई थी? तो दो सदनों वाली पहली निर्वाचित संसद जो थी वह कब अस्तित्व में आया था? तो उन्नीस सौ बावन में। आगे है बारहवां प्रश्न है, मानसून शब्द डैश से लिया गया है, तो मानसून जो शब्द है ये आपका किस टाइप का शब्द है? तो ये अरबी शब्द है, ठीक है, कि किस टाइप का शब्द है? तो अरबी शब्द है, ऑप्शन नंबर सी। तेरहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी मार्स निम्नलिखित में से मार्शल आर्ट की कौन सी शैली केरल से संबंधित है? ठीक है, तो केरल में कौन सी मार्शल आर्ट होती है? कलारी पयाटू, ठीक है, कलारी पयाटू पता होगा सभी को। आगे है चौदहवां प्रश्न है, तेलंगाना किस वर्ष भारत का उनतीसवां राज्य बना था? ठीक है, तो तेलंगाना जो है आपका कब? तो 2014 में उनतीसवां राज्य बना था, लेकिन वर्तमान में अगर देखेंगे तो 28 राज्य हैं भारत में। आगे है पंद्रहवां प्रश्न है, वाल्टर हंट ने निम्नलिखित में से किसका आविष्कार किया था? तो वाल्टर हंट ने किसका आविष्कार किया था? तो सेफ्टी पिन का, ठीक है, सेफ्टी पिन का आविष्कार किसने किया था? वाल्टर हंट ने। सोलहवां प्रश्न है, माना दर्रा और नीति दर्रा किस राज्य में अवस्थित है? तो माना दर्रा हो, नीति दर्रा हो या फिर आपका लिपुलेख, तीनों उत्तराखंड में है, ठीक है। कौन कौन सा? माना दर्रा, नीति दर्रा और लिपुलेख दर्रा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
सत्रहवां प्रश्न है, किस वर्ष भाखड़ा नांगल बांध की पचासवीं वर्षगांठ मनाने के लिए भारत सरकार द्वारा एक स्मारक डाक टिकट जारी करने की स्वीकृति दी गई थी? तो वह वर्ष आपका कौन हो जाएगा? 2013। नेक्स्ट अठारहवां प्रश्न है कि राष्ट्रीय सुरक्षा के हवाई यातायात और रडार को नियंत्रित करने के लिए किस प्रकार के कंप्यूटरों का उपयोग किया जाता है? तो किस टाइप के कंप्यूटर्स का उपयोग करते हैं? तो हाइब्रिड कंप्यूटर का। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, हाइब्रिड कंप्यूटर। आगे है उन्नीसवां प्रश्न है, किस वर्ष पानीपत के युद्ध में बाबर ने दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को हराकर दिल्ली और आगरा पर कब्जा किया था? तो पानीपत का पहला युद्ध सभी को पता होगा 1526 में। ठीक है, किसके बीच? तो दिल्ली सल्तनत के साथ साथ लोदी वंश का आखिरी शासक था, क्या नाम था? इब्राहिम लोदी। और मुगल साम्राज्य की नींव जिसने रखी थी बाबर ने, उन दोनों के बीच में हुआ, जिसमें इब्राहिम लोदी बुरी तरह से हार गया था। ठीक है, और सबसे बड़ी चीज़ थी कि ज़्यादा सैनिक होने के बाद भी इब्राहिम लोदी हार गए थे और बाबर के पास कम सैनिक थे, इब्राहिम लोदी से फिर भी जीत गए थे। क्यों? क्योंकि उनकी युद्ध कौशल जो थे, स्किल जो था उनके वॉरियर्स का, वो काफ़ी मतलब अच्छा था, जिस वजह से जीत मिली थी। आगे है आपका बीसवां प्रश्न है कि हाइड्रो, सॉरी बीसवां क्या है कि डाइक्लोरो डाइक्लोरो डाई फेलेरोमेथीन का रासायनिक सूत्र क्या होगा? ठीक है, तो डाइक्लोरो डाई फेलेरोमेथीन, तो इसका सूत्र क्या हो जाएगा? तो उसका सूत्र हो जाएगा आपका C C L two F two. ठीक है, C C L two F two, option number B. तो दोस्तों इस तरह से आज का प्रैक्टिस सेट कंप्लीट होता है। आशा करते हैं वीडियो सभी दोस्तों को पसंद आया होगा। पीडीएफ अगर आप लोगों को चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, आप लोग वहां से ज्वाइन हो सकते हैं। पीडीएफ आप लोग को वहां पे अवेलेबल हो जाएगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए फ्रेंड्स बहुत बहुत धन्यवाद।